Rankings में आपने इंडियन टीम की डोमिनेशन तो देख ली, लेकिन अब बारी है पाकिस्तान टीम की डोमिनेशन देखने की। जी हां, तीनों फॉर्मेट्स में नंबर 1 Team India है, लेकिन इंडिविजुअली अब प्लेयर स्टेप अप कर रहे हैं पाकिस्तान के। जी हां, अगर आपको बता दें नंबर 1 ओडीआई बैट्समैन और नंबर 1 ओडीआई बॉलर दोनों में पाकिस्तान खिलाड़ियों का नाम है। एंड ऐसे में babar azam तो कई टाइम से नंबर 1 ओडीआई बैट्समैन है, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी अब बन चुके हैं नंबर 1 ओडीआई बॉलर और ये जंप 9वीं पोजीशन से पहली पोजीशन का रहा है। बहुत कमाल का दिखाता है कि क्या ही कमाल की डोमिनेशन दिखाई है यहाँ पे शाहीन शाह अफरीदी ने, क्योंकि हमेशा स्टेप अप करके आगे आ रहे थे अपनी टीम के लिए। टीम परफॉर्म नहीं भी कर रही थी तब भी ये खिलाड़ी आउट परफॉर्म कर रहा था, तब भी ये खिलाड़ी अपनी पहली बॉल से लाइन लेंथ पकड़कर चल रहा था और ये खिलाड़ी तब भी विकेट्स लेके जा रहा था। वर्ल्ड कप में हमने पाकिस्तान का डाउनफॉल देखा, अब कमबैक भी देखा, लेकिन ये खिलाड़ी कॉन्स्टेंटली अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहा है और इसी का फल अब शाहीन शाह अफरीदी को मिला है। नंबर 1 ओडीआई बॉलर बन चुके हैं शाहीन शाह अफरीदी और जंप मारा है सीधा 9वीं पोजीशन से फर्स्ट पोजीशन पर। अगर आपको एक बारी बॉलिंग रैंकिंग्स पर नजर डलवाए तो रैंकिंग्स कुछ ऐसी है। नंबर 1 पर आ जाते हैं शाहीन शाह अफरीदी 673 रेटिंग के साथ। नंबर 2 पर आ जाते हैं जॉश हेजलवुड 663 रेटिंग्स के साथ। फिर नंबर 3 पे आ जाते हैं mohammad siraj 656 रेटिंग के साथ। नंबर 4 पर आ जाते हैं केशव महाराज 651 रेटिंग के साथ और नंबर 5 पर आ जाते हैं ट्रेंट बोल्ट 649 रेटिंग के साथ। बांग्लादेश के खिलाफ जीतने के बाद पाकिस्तान के लिए सब कुछ बहुत पॉजिटिव और अच्छा हो रहा है। babar azam तो नंबर 1 ओडीआई बैट्समैन थे बहुत समय तक, लेकिन अब शाहीन शाह अफरीदी ये जो चढ़ के आए हैं एक पहाड़, कहीं ना कहीं डोमिनेशन दिखाती है शाहीन शाह अफरीदी की। शाहीन शाह अफरीदी को साथ नहीं मिल रहा था साथ के बॉलर्स का, फील्डिंग का, लेकिन तब भी शाहीन शाह अफरीदी डोमिनेशन दिखा रहे थे। उसी का फल शाहीन शाह अफरीदी को मिला है। पाकिस्तान के लिए खुशखबरी यह है कि कमबैक भी आ गया, दोनों प्लेयर्स नंबर 1 बैटिंग भी पाकिस्तान का प्लेयर है और नंबर 1 बॉलर भी पाकिस्तान का प्लेयर है। खुशखबरी है पाकिस्तान के लिए। हम तो यही चाहते हैं कि यही कॉन्फिडेंस और यही मोमेंटम आने वाले गेम्स में दिखाइए और यहां से अगर पाकिस्तान इस कमबैक के साथ टॉप 4 में एंट्री मार जाती है तो इससे बढ़िया बात नहीं होगी पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान बोर्ड के लिए और उनके फैंस के लिए। बाकी आप इस बारे में अपना ओपिनियन बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports. Like, share, subscribe Toofan sports.